हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम आपसे डिस्कस करेंगे इस डिज़ाइन के बारे में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं। ये फ्रेंड्स आप जो डिज़ाइन देख रहे हैं काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है, लेटेस्ट डिज़ाइन है, मॉडर्न डिज़ाइन है। हम आपको बताएंगे फ्रेंड्स इस डिज़ाइन का पूरा थ्री मॉडल के बारे में। ये हमारे पास इसका पूरा थ्री में मॉडल रहेगा, थ्री में हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। साथ में इसका पूरा थ्री प्लान के बारे में डिस्कस करेंगे। ये हमारे पास इसका ये पूरा थ्री में प्लान रहेगा और इस थ्री प्लान के साथ में हम आपसे डिस्कस करेंगे इसके मैप के बारे में, मीन्स की नक्शा के बारे में। ये हमारे पास नक्शा रहेगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड बटन क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि हमारी प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास जो डिज़ाइन है, आप ये डिज़ाइन स्क्रीन पे देख रहे हैं, काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है। 4 बेडरूम का हमारे पास ये डिज़ाइन है। 4 बेडरूम के साथ हमने इसको प्लान किया हुआ है। तो ये हमारे पास एलिवेशन का डिज़ाइन है जो कि हमने काफ़ी लो कॉस्ट में हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। मीन्स कि हमारे पास ये एक अफोर्डेबल हमारा ये घर रहेगा, अफोर्डेबल हमारा ये हाउस रहेगा, जो कि बहुत ही अच्छा हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। तो ये एलिवेशन का डिज़ाइन है। अब हम चलते हैं इसके थ्री मॉडल की तरफ। ये फ्रेंड्स हमारे पास इसका थ्री में मॉडल रहेगा, जिसमें आप देखेंगे कि इसका ये जो डिज़ाइन किया हुआ है बहुत ही अच्छे तरीके से हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। बहुत ही अच्छा हमारा डिज़ाइन है। इसमें आप ये जो देख रहे हैं फ्रेंड्स, इसका ये जो एरिया है ये इसका 36 फीट बाई 45 फीट का इसका ये कवर्ड एरिया है। मीन्स कि 36 फीट बाई 45 फीट में हमने ये कवर किया हुआ है, इसका ये कवर्ड एरिया है। बाकी आप देखेंगे जो प्लॉट का साइज हो, प्लॉट का साइज़ थोड़ा बड़े साइज़ का हो तो ये घर ज़्यादा अच्छा निकल के आएगा। जैसा कि आप देख रहे होंगे कि हमारा जो प्लॉट है, प्लॉट थोड़ा बड़े साइज़ का है। बाकी हमारा जो कवर्ड एरिया है वो 36 फीट बाई 45 फीट का हमारे पास यहाँ पर एक कवर्ड एरिया है। फ्रंट साइड में इसका ये रोड है और इसकी जो तीन अदर डायरेक्शन है प्लॉट के, प्लॉट के तीनों ही डायरेक्शन में ये पूरे तरीके से क्लोज है। तो ये हमारा जो प्लॉट है, प्लॉट के फ्रंट साइड में ही इसका ये रोड है। तो इसमें आप देखेंगे कि हमारे घर की जो एंट्री होगी वो हमारे पास यहाँ से होगी। यहाँ पे हमारा मेन गेट लगेगा और यहाँ पर हमारे पास रहेगा ये कार पार्किंग का एरिया। ये हमारे पास यहाँ पे कार पार्किंग रहेगी, जिसमें हम अपनी कोई भी कार, स्कूटर, बाइक वगैरह यहाँ पे बहुत ही आसानी से हम यहाँ पे पार्क करा सकते हैं।
यहाँ पर फ्रेंड्स आप देखेंगे कि हमने यहाँ पर ये फोर स्टेप को अप करके हमने यहाँ पर ये यहाँ पर सिटिंग दी हुई है, मीन्स की बरामदा ही दिया हुआ है। यहाँ पर हमारे पास ये बरामदा रहेगा जिसमें हम अपनी दो चेयर की यहाँ पे सिटिंग दे सकते हैं। ये हमारे पास यहाँ पर सिटिंग एरिया भी रहेगा। फ्रंट में यदि आपको फ्रेंड्स यहाँ पे अपना गार्डन वगैरह बनाना है तो आप यहाँ पे बना सकते हैं। और हमारे घर का जो एंट्रेंस डोर होगा वो हमारे पास यहाँ से होगा। ये आपको जो डोर दिखाई दे रहा है इसी डोर से हम अपने घर के अंदर आएंगे। तो ये हमारे घर का फ्रेंड्स एंट्रेंस डोर है। तो इस डोर से जैसे इसमें जब हम आगे बढ़ेंगे तो हमें इस डोर से आगे बढ़ने पर हमें यहाँ पर ये डाइनिंग हॉल मिलेगा। ये हमारे पास डाइनिंग हॉल होगा जिसमें आप देखेंगे कि हमारे पास यहाँ पर ये एट सीटर हमारे पास डाइनिंग टेबल का डिजाइन रहेगा जिस पर बैठकर अपनी फैमिली के साथ यहाँ पे खाना वगैरह खा सकते हैं। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा यहाँ पर ये किचन का डिजाइन। ये हमारे पास किचन होगा, मॉड्यूलर हमारा किचन रहेगा। किचन के अंदर हमें यहाँ पर सी शेप में हमारे पास एक प्लेटफॉर्म होगा। किचन में हमें दो विंडो मिलेंगी, दोनों विंडो से हमारे अपने इस किचन का अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास किचन का हमारे पास यहाँ पर ये डिज़ाइन रहेगा। ये हमारे पास फ्रेंड्स फ्रंट में हमारे पास यहाँ पर रहेगा ड्राइंग रूम का डिज़ाइन। ये हमारे पास ड्राइंग रूम होगा। ड्राइंग रूम में आप देखेंगे हमारे पास यहाँ पर ये दो विंडो रहेंगी, दोनों विंडो से हमारे अपने इस ड्राइंग रूम का भी अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। ड्राइंग रूम में आप देखेंगे कि, कि हमारे पास यहाँ पर ये कुछ इस टाइप से आप देखेंगे एल शेप में हमारी सोफ़ा की सिटिंग रहेगी। इसमें हमारे पास थ्री सीटर सोफ़ा की टू सीटिंग रहेंगी। इस वॉल पे आप देख रहे होंगे कि हमारे पास यहाँ पर ये टीवी कैबिनेट का हमारा डिजाइन रहेगा। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास अपना ड्राइंग रूम है, मीन्स की गेस्ट रूम है। ये हमारा गेस्ट रूम होगा। इसमें हमारा कोई भी गेस्ट वगैरह आता है तो गेस्ट वगैरह के लिए हम इस रूम में बैठा सकते हैं। ये जो हमारा फ्रेंड्स गेस्ट रूम होगा इसके लिए हमने यहाँ से ये डोर दे के अपना एक टॉयलेट बनाया हुआ है। यहाँ पर हमारा टॉयलेट रहेगा और ये जो हमारा टॉयलेट होगा ये हमारा इस स्टेयरकेस की लैंडिंग के नीचे हमारा टॉयलेट होगा। मीन्स कि जो हमारा स्टेयरकेस है स्टेयरकेस के नीचे ही हमारा अपने इस गेस्ट रूम का टॉयलेट रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा यहाँ पर ये फर्स्ट बेडरूम का डिजाइन। यहाँ पर हमारा फर्स्ट बेडरूम होगा और इस बेडरूम में आप देखेंगे कि हमें यहाँ पर विंडो मिलेगा। तो इस विंडो से हमारे इस बेडरूम का अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। बेडरूम में आप देखेंगे कि हमारे पास यहाँ पर ये बेड का डिजाइन होगा। इस वॉल पे हमें ये कवर्ड का डिजाइन मिलेगा और यहाँ पर मिलेगा टीवी कैबिनेट का डिजाइन। तो ये हमारे पास बेडरूम का ये हमारा डिजाइन है। बेडरूम हमने इसमें डिजाइन किया हुआ है। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा सेकंड बेडरूम डिजाइन। यहाँ पर हमारे पास ये सेकंड बेडरूम होगा। इस बेडरूम में भी हमें यहाँ पर एक विंडो मिलेगा, तो इस विंडो से हमारे इस बेडरूम का भी अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। बेडरूम में आप देखेंगे कि हमारे पास यहाँ पर ये बेड का डिजाइन मिलेगा, इस वॉल पे हमें कवर्ड का डिजाइन मिलेगा और यहाँ पर मिलेगा टीवी कैबिनेट का डिजाइन। तो ये हमारे पास बेडरूम का ये हमारे पास डिजाइन है। बेडरूम के लिए हमने यहाँ पर ये टॉयलेट प्लस बाथरूम से ऐड किया हुआ है। ये हमारे पास अटैच अपना टॉयलेट प्लस बाथरूम होगा जो कि हमारे पास इस वाले बेडरूम के लिए अटैच रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास कॉमन टॉयलेट प्लस बाथरूम होगा। यहाँ पर हमारे पास कॉमन होगा। इस टॉयलेट प्लस बाथरूम को फैमिली का कोई भी मेंबर यूज कर सकता है या फिर हमारा कोई भी गेस्ट वगैरह आता है तो गेस्ट वगैरह भी इस टॉयलेट और बाथरूम को यूज कर सकता है।
ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा अपना थर्ड बेडरूम का डिज़ाइन। यहाँ पर हमारे पास होगा थर्ड बेडरूम। इस बेडरूम में भी हमें दो विंडो मिलेंगी। दोनों विंडोज से हमारे इस बेडरूम का भी अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। बेडरूम में हमें यहाँ पर ये बेड का डिज़ाइन मिलेगा और इस वॉल पे हमें मिलेगा कवर्ड का डिज़ाइन और यहाँ पर मिलेगा ये हमें टीवी कैबिनेट का डिज़ाइन। तो ये हमारे पास रहेगा फ्रेंड्स थर्ड बेडरूम और ये रहेगा हमारे पास फोर्थ बेडरूम का डिज़ाइन। यहाँ पर हमारे पास होगा फोर्थ बेडरूम और इस बेडरूम में भी आप देखेंगे कि हमें यहाँ पर एक विंडो का डिज़ाइन मिलेगा। तो इस विंडो से हमारे इस बेडरूम का भी अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। बेडरूम में हमें यहाँ पर ये बेड का डिज़ाइन मिलेगा, इस वॉल पे मिलेगा हमें टीवी कैबिनेट का डिज़ाइन और यहाँ पर मिलेगा ये कवर्ड का डिज़ाइन। तो ये हमारे पास रहेगा फोर्थ बेडरूम। तो फ्रेंड्स ये हमारे पास अपना थ्री प्लान है जो कि आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इसमें हमारे पास पाँच रूम हैं जिसमें हमारे पास चार बेडरूम हैं, एक हमारे पास गेस्ट रूम है। गेस्ट रूम के लिए हमने टॉयलेट सेट किया हुआ है। इसी टाइप से हमारा जो एक बेडरूम है, एक बेडरूम के लिए हमने टॉयलेट सेट किया हुआ है और एक हमारे पास रहेगा कॉमन टॉयलेट। तो इसमें हमारे पास टोटल तीन टॉयलेट हैं। फ्रंट में हमारे पास किचन का डिज़ाइन है और यहाँ पर ये हमारे पास स्टेयरकेस का डिज़ाइन है। ये हमारे पास स्टेयरकेस है। तो ये हमारे पास रहेगा फ्रेंड्स अपना थ्री प्लान जो कि आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो फ्रेंड ये जो हमारा थ्री प्लान है, इसमें यदि आप चाहते हैं कि इसमें हमारा मंदिर का भी प्रोविज़न हो तो आप ये जो हमारा कॉर्नर है, इस कॉर्नर में आप मंदिर का प्रोविज़न दे सकते हैं। मीन्स कि आप यहाँ पे मंदिर बना सकते हैं, तो आपका यहाँ पर ये मंदिर भी बन जाएगा। तो ये हमारे पास थ्री प्लान है जो कि आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। फाइव रूम के साथ हमने इसको प्लान किया हुआ है, मीन्स कि फोर बी एच के का प्लान है विद कार की पार्किंग के साथ हमारा प्लान है जो कि बहुत ही अच्छा हमारा ये प्लान है। तो फ्रेंड ये हमारा थ्री प्लान है। अब हम चलते हैं इसके एलिवेशन की तरफ। ये हमारे पास एलिवेशन है जो कि बहुत ही अच्छा हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। तो इसमें आप देखेंगे कि फ्रेंड्स हमने जो फिनिशिंग दी हुई है, इसमें हमने पूरा ही पेंट फिनिश में हमारा ये डिज़ाइन है। इसमें आप देखेंगे कि हमारे पास ये जो लाइनिंग है, आप इसको ग्रूविंग की मदद से भी बना सकते हैं या इस टेक्सचर में आप टाइल यूज करना चाहें तो वो भी आप इसमें यूज कर सकते हैं। बाकी आप इसमें जितनी भी फिनिशिंग देख रहे हैं, मीन्स कि आप इसमें जो भी वाइट टेक्सचर में देख रहे हैं या फिर इसमें आप ये रेड टेक्सचर में देख रहे हैं, ये पूरा ही पेंट फिनिश में हमारा घर बन जाएगा। यहाँ पर हमारे पास ये एमएस की रेलिंग रहेगी जो कि हमारे टेरेस पर रहेगी। ये हमारे पास एमएस की रेलिंग का डिज़ाइन है। तो ये हमारे पास फ्रंट एलिवेशन है जो कि बहुत ही लो कॉस्ट में बहुत ही अच्छा मॉडर्न लुक के साथ हमने ये बनाया हुआ है। तो फ्रेंड्स अब हम चलते हैं इसके मैप की तरफ। ये फ्रेंड्स हमारे पास मैप रहेगा जिसमें आप देखेंगे कि हमारा जो प्लॉट का जो कवर्ड एरिया है वो 36 बाई 45 फीट का ये कवर्ड एरिया है, जिसमें आप देखेंगे कि हमारा जो मेन एंट्रेंस है वो हमारे पास यहाँ से रहेगा, बरामदे से रहेगा। ये हमारे पास बरामदा होगा जो कि 12 फीट बाई 8 फीट का हमारे पास यहाँ पर ये बरामदा है।
ये फ्रेंड्स हमारे पास पार्किंग रहेगी, यहाँ पर हमारी पार्किंग है जो कि 10 फीट 9 इंच वाइड में हमारी पार्किंग रहेगी। लेंथ में आप अपने अकॉर्डिंग इसे सेट कर सकते हैं। तो जो हमारी विड्थ रहेगी पार्किंग की वो हमारे पास 10 फीट 9 इंच वाइड की हमारी विड्थ रहेगी। हमारे घर का फ्रेंड जो एंट्रेंस डोर हो रहा है वो हमारे पास यहाँ से हो रहा है। इस डोर से हम अपने घर के अंदर आ रहे हैं, जिसमें हमें यहाँ पर एक लॉबी मिल रही है काफ़ी बड़े साइज की हमारी लॉबी है और ये हमारे पास डाइनिंग एरिया है। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा यहाँ पर किचन का डिज़ाइन, ये हमारा किचन रहेगा eight feet by nine feet का हमारा एक किचन का डिज़ाइन है। यहाँ पर हमारे पास ये किचन रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास बेडरूम रहेगा जो कि हमारे पास ये twelve feet by ten feet का हमारा बेडरूम है। ये हमारे पास रहेगा सेकंड बेडरूम जो कि हमारे पास ये twelve feet by eleven feet का हमारे पास ये सेकंड बेडरूम रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा कॉमन टॉयलेट का डिजाइन जो कि five feet two inch by six feet nine inch का हमारे पास ये कॉमन टॉयलेट रहेगा। ये हमारे पास रहेगा अटैच टॉयलेट जो कि four feet six inch by six feet nine inch का हमारे पास ये अटैच टॉयलेट होगा। और ये जो हमारा टॉयलेट होगा ये हमारा इस बेडरूम से हमारा अटैच रहेगा जो कि हमारे पास ये twelve feet by eleven feet का हमारे पास यहाँ पर ये बेडरूम रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा फोर्थ बेडरूम जो कि twelve feet by eleven feet का हमारे पास ये फोर्थ बेडरूम होगा। और यहाँ पर हमारे पास ये लॉबी रहेगी जो कि ten feet by fifteen feet seven inch की हमारे पास यहाँ पर ये लॉबी का डिजाइन रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा स्टेयरकेस का डिजाइन जो कि eleven feet nine inch by eight feet का हमारे पास यहाँ पर ये स्टेयरकेस रहेगा। और फ्रंट में रहेगा हमारे पास ड्राइंग रूम का डिजाइन जो कि twelve feet by twelve feet का हमारे पास यहाँ पर ये ड्राइंग रूम रहेगा। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास मैप है जो कि आपको बहुत ही अच्छे से ये क्लियर हो गया होगा। इसमें हमारे पास ये पाँच रूम के साथ हमने इसको प्लान किया हुआ है। मीन्स के हमारे पास ये फोर बी एच के का हमारा प्लान है जिसमें हमारे पास एक हमारे पास रहेगा ड्राइंग रूम, मीन्स की पाँच रूम जिसमें हमारे चार बेडरूम का हमारा डिजाइन है जो कि बहुत ही अच्छा हमने इसको प्लान किया हुआ है। और ये फ्रेंड्स इसका एलिवेशन का डिज़ाइन है जो कि हमने मॉडर्न लुक के साथ हमारा ये डिज़ाइन है जो कि बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है, काफ़ी क्रिएटिव हमारा ये डिज़ाइन है। तो फ्रेंड्स ये जो हमारा डिज़ाइन है ये डिज़ाइन आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये हमारे अपने इस डिज़ाइन का मैप है, तो ये आपको जो मैप है मैप कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। तो फ्रेंड्स फिलहाल की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लानिंग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।